इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह सूजन, खुजली और लालिमा जैसे लक्षनों को कम करने में मदद करता है। आपको हमेशा मोमेसोन क्रीम का इस्तेमाल ठीक वैसे ही करना चाहिए जैसे आपके डॉक्टर ने आपको बताया है। अनुशन सित अवधी से अधिक के लिए क्रीम या मलहम का उप्योग न करें। इसे तवचा पर एक पतली परत के रूप में फैलाएं। जब तक आपका डॉक्टर आपको ऐसा करने के लिए न कहें, उसक्षेत्र को पट्टी या प्लास्ट से न धकें। आपको इस दवा का न संभावित दुश्प्रभाव हैं, लेकिन हर कोई उन्हें प्राप्त नहीं करेगा। इनमें तवचा का पतला होना या रंग में बदलाव, जलन, चुभन और खुजली शामिल हैं। अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप इनसे परेशान हैं या ये दूर नहीं होते हैं अपने चिकित्सक को अपनी किसी भी चिकित्सा समस्या के बारे में बताएं जैसे कि तवचा का पतला होना तवचा का कोई संक्रमन, तूटी हुई या अलसर युक्ट तवचा, मधुमेय और प्रतिरक्षा प्रनाली की समस्याएं। इसके अलावा डॉक्टर को अन्य दवा के बारे में सूचित करें जो आप ले रहे हैं, विशेशकर स्टेरोइड, गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का उप्योग करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श करना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।